नमस्कार, आप सबों का स्वागत है। मैं Waris Siddiqui। आज हम लोग पिछले वर्षों के प्रश्नों को करेंगे। UPPCS, BPSC और MPPSC के पिछले वर्ष के प्रश्नों को करेंगे। वेलकम तारक, पूजा, जीतू, आपका स्वागत है। दीपक, आपका स्वागत है। वेलकम प्रबल, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप लोगों का। A very very warm welcome to you. और आज हम लोग पिछले वर्षों के प्रश्नों को करेंगे। पिछले वर्षों के प्रश्नों को करने का अपना महत्व है, क्योंकि जो प्रश्न पूछे जा चुके होते हैं वह महत्वपूर्ण एरियाज से होते हैं। तो जब हम पिछले प्रश्नों को करते हैं तो हमें उन महत्वपूर्ण एरियाज की बेहतर समझ होती है। दूसरी बात क्या है कि हमें परीक्षा के पैटर्न का पता चलता है कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं और हमारी तैयारी में एक दिशा पैदा होती है। वेलकम पूजा, रिंकी। तो मैं कह रहा था कि पिछले वर्षों के प्रश्नों से एक दिशा तय होती है, हमें पता चलता है कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और जब हम पुस्तक का अध्ययन करते हैं तो हम इस बात को चूज करने में हमें आसानी होती है कि किन बातों पर ज्यादा महत्व दिया जाए और किन बातों पर कम महत्व दिया जाए। और एक और बात यह है कि पिछले प्रश्न भले ही सेम टू सेम रिपीट ना हो, लेकिन बदले हुए रूप में वह पूछे जाते हैं, या तो दूसरे पीसीएस में पूछ लिए जाते हैं, एक पीसीएस के प्रश्न दूसरे पीसीएस में पूछ लिए जाते हैं, या सेम पीसीएस में ही वह बदले हुए रूप में दूसरे ढंग से या उससे संबंधित कोई तथ्य जो है वह पूछ लिए जाते हैं। तो पिछले वर्षों के प्रश्नों को करने का अपना महत्व है, उससे हमारी तैयारी को फायदा होता है, हमारे भीतर एक प्रतियोगितात्मक धार पैदा होता है, एक एज, एक कॉम्पिटिटिव एज पैदा होता है, और यह बहुत महत्वपूर्ण बात है। तो आज हम महत्वपूर्ण, आज हम पिछले वर्ष के प्रश्नों को करेंगे, UPPCS और BPSC और MPPCS के प्रश्नों को हम करेंगे। पहले मैं एक संक्षिप्त परिचय आपको अपना दे दूं।
मैं पिछले चौदह वर्षों से सिविल सेवा अभ्यर्थियों को पढ़ा रहा हूं। इतिहास में मैं नेट हूं और इतिहास से मुझे बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है और अतीत में मैंने यूपीएससी इंटरव्यू दिया है और जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मेरा नाम Waris Siddiqui है। Welcome Rinki Shahjahan, आपका स्वागत है, सबों का स्वागत है। बहुत अच्छा लग रहा है आपके समक्ष होकर और आपका जो जोश है और आप जो सीखने की चाह है जिसके कारण आप इस क्लास में मौजूद हैं, वह चाह वह बहुत ज़बरदस्त है। और यही चाहत जो होती है कि हम सीखें, हम आगे बढ़ें, यही इंसान को महान बनाती है। तो very very nice, a very very warm welcome to you all. Welcome Roshan. और पहले पहले मैं आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं। आप स्क्रीन पर देखें, आप परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो यह बात जानना आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यह बात आपके लिए जानना बहुत महत्वपूर्ण है कि क्या इमरजेंसी है, कितना अर्जेंट है और कितना समय बचा हुआ है। एक एक लम्हे का हिसाब होने चाहिए, एक एक क्षण का हिसाब होना चाहिए। हर क्षण हर क्षण महत्वपूर्ण है तैयारी के लिए, किसी भी क्षण को बर्बाद नहीं करना है। तो UPPCS 2021 जो है वह 13 जून 2021 को होगा और सिर्फ 111 दिन बचे हुए हैं। आरओ एआरओ का जो एग्जाम है वह 1 अगस्त 2021 को होगा और केवल 161 दिन बचे हुए हैं। MPPSC 2021 11 अप्रैल 2021 को होगा और सिर्फ उनचास दिन बचे हैं। और झारखंड पीएससी जो है वह 70 दिन बचे हैं, वह एग्जाम 2 मई 2021 को होगा। तो वेट नहीं करना है, इंतजार नहीं करना है, केवल सोचकर प्लानिंग नहीं करना है, बल्कि तुरंत कमर कस लेना है, तुरंत तैयारी स्टार्ट कर देनी है, बिना किसी डिले के, बिना किसी देरी के। हर क्षण कीमती है, हर लम्हा जो निकल रहा है वह हमारा नुकसान हो रहा है। और Gradeup प्लेटफॉर्म से आप जुड़ें। यह जो तैयारी है, जिस भी कोर्स की आप तैयारी करना चाहते हैं उसमें आपको लाभ होगा। जो भी समय है उस समय के भीतर जो है आपकी तैयारी जो है वह कराई जाएगी।
और ये Gradeup का अभी ऑफर चल रहा है, अभी प्राइस डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे हैं, इनाम दिए जा रहे हैं, स्कूटी, लैपटॉप, मोबाइल, यह सब कुछ इनाम में दिया जा रहा है। विनर का नाम लकी ड्रॉ के द्वारा निकाला जाएगा और आप भी इसमें भाग लीजिए सकते हैं। आप अगर Gradeup का Subscription लेते हैं तो Gradeup का Subscription लेने पर आप स्वतः इसके पार्ट बन जाते हैं, आप इस, आप इस ऑफर से जुड़ जाते हैं। और अगर आप जीतेंगे, अगर लकी ड्रॉ में आपका नाम निकलेगा तो स्कूटी, लैपटॉप, मोबाइल इत्यादि यह सारी चीजें जो हैं यह वितरित की जाएंगी, आपको भी मिलेगा। तो बहुत अच्छा ऑफर है, जबरदस्त ऑफर है। तो जैसा कि शुरू में ही हम लोगों ने देखा था कि हम लोग पिछले वर्षों के प्रश्नों को कर रहे हैं और पिछले वर्षों के प्रश्नों से प्रतियोगिता, प्रतियोगितात्मक धार पैदा होती है, कॉम्पिटिटिव एज पैदा होता है, एक दिशा मिलती है, महत्वपूर्ण एरियाज का पता चलता है और कभी-कभी बदले रूप में और उन तथ्यों से जुड़े दूसरे तथ्यों के रूप में प्रश्न रिपीट भी करते हैं और इसलिए पिछले वर्षों को प्रश्नों को करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। आइए अब हम क्वेश्चन सेशन स्टार्ट करें, क्वेश्चन आंसर सेशन। पहले, पहले क्वेश्चन को देखेंगे। ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन। पहले लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि यह क्लास जो है यूट्यूब और ऐप दोनों पर चल रही है, Gradeup ऐप और यूट्यूब दोनों पर चल रही है। तो जो लोग यूट्यूब पर हैं वो कृपया इसे लाइक और शेयर कर दें, हमारी मुहिम में हमारा साथ दें। हम चाहते हैं कि हमारी फ्री क्लासेस ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचे और वह उसका लाभ उठा दे सकें। इसलिए आपके कोई जानने वाले हों, कोई मित्र हों, उनके फेसबुक, व्हाट्सएप पर इसे शेयर कर दें, आप इसे लाइक कर दें। कोई प्रश्न हो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर प्रश्न पूछें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि किसी प्रकार का नोटिफिकेशन जो है आपको मिल जाए। राणा प्रताप सिंह, रोमान, दयाशंकर, आप सबों का भी स्वागत है। और दयाशंकर पूछ रहे हैं कि मैं इतिहास में बीए हूं, क्या मैं यूपी का फॉर्म भर सकता हूं? बिल्कुल दयाशंकर, आप यूपी का फॉर्म भर सकते हैं, बिल्कुल भर सकते हैं। ग्रेजुएशन जो है मिनिमम एलिजिबिलिटी है, तो आप ग्रेजुएट हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो आइए, ये रहा आपके सामने पहला प्रश्न।
संरक्षण के लिए राजस्व का मराठा दावा किस नाम से जाना जाता है? यह UPPCS 2018 का प्रश्न है। UPPCS 2018 का प्रश्न है। संरक्षण के लिए राजस्व का मराठा दावा किस नाम से जाना जाता है? The Maratha claim of revenue for protection is known by what name. कहने का तात्पर्य यह है कि अगर इसे आप दे देंगे, अगर इसे राज्य दे देगा तो मराठा फिर उसे सुरक्षा प्रदान करेंगे, उस पर आक्रमण नहीं किया जाएगा। और अगर कोई इसे नहीं देगा तो मराठा उस पर आक्रमण भी करेंगे और किसी प्रकार की सुरक्षात्मक जिम्मेदारी मराठा की नहीं रहेगी। तो अगर मराठा से सुरक्षा चाहते हैं, चाहते हैं कि मराठा अटैक न करें, तो यह आपको देना पड़ेगा। तो क्या देना पड़ेगा? संरक्षण के लिए राजस्व का मराठा दावा किस नाम से जाना जाता है? The Maratha claim of revenue for protection is known by what name? Answer बताइए आप लोग, कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए, आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में क्या आंसर होगा इसका। वेरी गुड, बहुत अच्छा प्रयास कर रहे हैं आप लोग, वेरी गुड, बहुत अच्छा। मोनी, शाहजहां, मिल्टन, रिंकी, अमृत, जीतू, प्रबल, राकेश, निखिल, एकता, दीपक, प्रबल, वेरी गुड, बहुत अच्छा प्रयास है। राणा प्रताप सिंह ने भी उत्तर दिया है, वेरी गुड, तो बहुत अच्छा प्रयास है। मैं उत्तर बता दूं इसका, इसका उत्तर है ए, सरदेशमुखी और चौथ। सरदेशमुखी और चौथ, मराठा आप पर आक्रमण न करें इसके लिए चौथ और सरदेशमुखी देना पड़ता था। चौथ 25% था और सरदेशमुखी 10% था। सरदेशमुखी मुखी केवल दक-, दक्कन के क्षेत्र में लिया जाता था, बल्कि और चौथ जो है वह पूरे भारत में लिया जाता था। तो ये चौथ और सरदेशमुखी इसके उत्तर होंगे। Very good Nikhil, very good. चलिए अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने, ये रहा अगला क्वेश्चन। वन मिनट, यस, ये रहा अगला क्वेश्चन। मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में चकला शब्द का प्रयोग हुआ है। यह सॉरी, मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में चकला शब्द का प्रयोग हुआ है। The term Chakla has been used in medieval Indian history sources. A, यह परगना का समानार्थी था। बी, यह सरकार का समानार्थी था, आइडेंटिकल टू सरकार। सी, सूबा और परगना के बीच की क्षेत्रीय इकाई थी लेकिन सरकार का समानार्थी नहीं था। The territorial unit between Suba and Pargana but not identical to Sarkar. D, उपयुक्त में से कोई नहीं, नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो शब्द है चकला, चकला, चकला क्या है? क्या यह परगना है? परगना के अर्थ में है यह? क्या सरकार का समानार्थी है या कोई और बात है? तो बहुत अच्छा प्रयास है आप लोगों का। ज्ञान की इस यात्रा में सभी लोग शामिल हो रहे हैं, पूरे जोश और उत्साह के साथ शामिल हो रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है। अमृत, पूजा, शाहजहां, नैनिका, सुषमा, नेहा, सबों का नाम मैं नहीं ले पा रहा हूं क्योंकि नाम बहुत तेजी से आ रहे हैं। नूरी, वेलकम। दयाशंकर ने भी उत्तर दिया है। अभिनाश, अभिनाश कुमार, वेरी गुड। तो ज्ञान के इस यात्रा में पूरे जोश खरोश, पूरे उत्साह, पूरी ऊर्जा के साथ सभी लोग कर रहे हैं। लड़खड़ाने से डरना नहीं है, गलत होने से डरना नहीं है, क्योंकि लड़खड़ाने पर भी इंसान सीखता है। सवाल है भागीदारी का, सवाल है ज्ञान की यात्रा में शामिल होने का। तो क्या उत्तर होगा इसका? तो मैं उत्तर बताऊं, इसका उत्तर होगा सी। यह सूबा और परगना के बीच एक इकाई थी। यह सूबा और परगना के बीच एक इकाई थी, लेकिन यह सरकार नहीं था। यह सूबा और परगना के बीच एक इकाई थी, लेकिन यह सरकार नहीं था। और विशेषकर अवध और बंगाल के क्षेत्र में चकला शब्द का प्रयोग होता था। विशेषकर बंगाल और अवध क्षेत्र में चकला शब्द का प्रयोग होता था। वेलकम नीरज बाबू, आपका स्वागत है। और बहुत अच्छा, सबों ने बहुत अच्छा प्रयास किया। ये UPPCS 2018 का प्रश्न था।
और बिल्कुल सही कह रहे हैं राकेश कि चकला जो है, चकला को परगना में बांटा जाता था, चकला को परगना में बांटा जाता था। अगला प्रश्न देख रहे हैं, अब हम लोग तीसरे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। ये रहा तीसरा प्रश्न। पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जानकारी किस लेख से मिलती है? पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जानकारी किस लेख से मिलती है? Which of the following inscriptions gives the information about two Ashwamedha yagyas performed by the king? Pushyamitra Shunga ने दो अश्वमेध यज्ञ किए थे, इसकी जानकारी कहां से मिलती है? वेरी गुड, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रयास कर रहे हैं आप लोग। जीतू, दीपक, पवन, जीतू, निखिल, नैनिका, सभी लोग उत्तर दे रहे हैं। रिंकी ने भी उत्तर दिया है, नेहा ने भी उत्तर दिया है, सभी लोग उत्तर दे रहे हैं। और सीखने का, सीखने की यही चाह जो है, सीखने का यही प्रयास जो है, यह हमें सफल बनाता है और हमारी तैयारी को पूरा कराता है। Very good Noori, Rakesh, Shahjahan, Amrit, Anand, very good, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रयास आप लोगों का। मोहित, नीरज बाबू, राणा प्रताप सिंह, अविनाश कुमार, वेरी गुड, बहुत अच्छा। तो इस प्रश्न का उत्तर है सी, अयोध्या लेख। अयोध्या लेख, अयोध्या अभिलेख से हमें जानकारी मिलती है, अयोध्या अभिलेख से हमें जानकारी मिलती है कि पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेध यज्ञ किए थे, दो अश्वमेध यज्ञ किए थे। यह भी दो UPPCS 2018 का प्रश्न है। बहुत अच्छा, आप लोगों के भागीदारी को देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है। मेरी ओर से तालियां, claps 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 claps, very good very good, बहुत अच्छा। चलिए चौथे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न आ रहा है आपके सामने। नीचे दो कथन दिए गए हैं, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को कथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। एक कथन को ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। पहले आप कथन पढ़ेंगे और फिर देखेंगे इसमें क्या करना है। कथन ए कह रहा है कि मध्यकाल में संगीत पर संस्कृत में लिखी गई अनेक पुस्तकों का फारसी में अनुवाद किया गया।
मध्यकाल में संगीत पर संस्कृत में लिखी गई अनेक पुस्तकों का फारसी में अनुवाद किया गया। इंग्लिश वर्जन जो इस क्वेश्चन का है वो अगले पेज पर है, चूंकि ये क्वेश्चन बड़ा था इसलिए एक ही पेज पर वो नहीं समा रहा था, तो अगले पेज पर मैं आपको इसका इंग्लिश वर्जन दिखा दूंगा। तो कथन ए कह रहा है कि मध्यकाल में संगीत पर संस्कृत में लिखी गई अनेक पुस्तकों का फारसी में अनुवाद किया गया। और कारण आर बताया जा रहा है कि आरंभिक चिश्ती सूफी संत संगीत सभाओं, जिन्हें समा कहा जाता था, का शौकीन थे। तो ये दो कथन है। अब आप इसमें देखना है कि एक ए ऑप्शन तब लगाएंगे जब कथन ए तथा कारण आर दोनों सही हैं तथा कारण आर कथन ए की सही व्याख्या करते हैं। बी, कथन ए तथा कथन आर दोनों सही हैं परंतु कारण आर कथन की व्याख्या नहीं है। सी, कथन ए सही है किंतु कारण आर गलत है। डी, कथन ए गलत है किंतु कारण आर सही है। तो आपके उत्तरों को मैं देख रहा हूं, बहुत सारे सही उत्तर आए हैं, बहुत लोगों ने प्रयास किया है, सभी लोग भाग भाग ले रहे हैं, सभी लोग ज्ञान की इस यात्रा में शामिल हो रहे हैं, सभी लोग प्रयास कर रहे हैं। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। पूना, प्रबल, जीतू, निखिल, मोहन, सब नाम इतनी तेजी से मेरे सामने आ रहे हैं कि मैं सबों का नाम भी नहीं ले पा रहा हूं। बहुत अच्छा। और कुंदन सोनकर, मोहित, राणा प्रताप सिंह, दयाशंकर, नीरज बाबू, बहुत अच्छा, आप लोग का प्रयास बहुत अच्छा है। विनीता, सुरेश, वेरी गुड, अच्छा प्रयास है। नूरी। तो मैं इस प्रश्न का उत्तर दूं कि दोनों कथन सही हैं, लेकिन आर जो है वह एक ही व्याख्या नहीं कर रहा है। चिश्ती संत संगीत का आनंद लेते थे, संगीत का इस्तेमाल करते थे, इसके कारण पुस्तकों को ट्रांसलेट नहीं किया गया था। संस्कृत की पुस्तकों को जो फारसी में ट्रांसलेट किया गया था, इसलिए नहीं किया गया था कि क्योंकि सूफी संत जो हैं वह संगीत में रुचि लेते थे, बल्कि उन्हें इसलिए ट्रांसलेट किया गया था कि सामान्य रूप से यह चेतना थी कि भारतीय ग्रंथों में बहुत बड़ी-बड़ी बातें हैं, बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं और उन्हें ट्रांसलेट किया जाना चाहिए। अगर चिश्ती संत संगीत में रुचि नहीं भी लेते तब भी उन पुस्तकों को ट्रांसलेट किया जाता। तो इसका उत्तर होगा बी, बी इसका उत्तर होगा।
चलिए अगले प्रश्न को हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न आ रहा है आपके सामने, ये रहा अगला प्रश्न। ये तो इंग्लिश वर्जन है पिछले प्रश्न का। पहले आप इंग्लिश वर्जन, जो इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं वो चाहें तो एक बार इंग्लिश वर्जन को देख सकते हैं ताकि किसी प्रकार का कंफ्यूजन हो तो वह दूर हो जाए। और फिर हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ये रहा अगला प्रश्न। चार सम निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रवादी समाचार पत्र नहीं था? ये बीपीएससी 2018 का प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रवादी समाचार पत्र नहीं था? Which of the following was not a nationalist newspaper? चार समाचार पत्रों के नाम दिए हुए हैं, आपको उत्तर चूज करना है। The Hindu, Bengali, Mahratta, D Times of India, और इसमें ई ऑप्शन भी है कि उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से एक से अधिक। अधिकतर आंसर सही आ रहे हैं, अधिकतर लोग सही उत्तर दे रहे हैं। सुषमा, शाहजहां, रिंकी, सुरेश, राकेश, पूजा, सभी लोग, विनीता, सभी लोग सही उत्तर दे रहे हैं। मोनी, सभी लोग सही उत्तर दे रहे हैं, अधिकतर लोग सही उत्तर दे रहे हैं। पल्लवी, प्रबल, पवन, अमृत, जीतू, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। बताइए इसमें राष्ट्रवादी समाचार पत्र कौन से हैं? प्रियंका, राजेश यादव, अरुण कुशवाहा, कुंदन सोनकर, नीरज बाबू, राणा प्रताप सिंह, दयाशंकर, वेरी गुड, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। मैं इसका उत्तर बता दूं, इसका उत्तर है D, Times of India. Times of India Robert Knight ने निकाला था। रॉबर्ट नाइट ने इस समाचार पत्र को शुरू किया था, टाइम्स ऑफ इंडिया को। और टाइम्स ऑफ इंडिया हमेशा ब्रिटिश का उसने साथ दिया, वह एक राष्ट्रवादी समाचार पत्र नहीं था। द हिंदू एक राष्ट्रवादी समाचार पत्र था। बंगाली सुरेंद्रनाथ बनर्जी निकालते थे और वह भी राष्ट्रवादी था। महरत्ता बाल गंगाधर तिलक निकालते थे, लेकिन टाइप्स ऑफ टाइम्स ऑफ इंडिया अंग्रेजों का समर्थन करता था। रॉबर्ट नाइट इस समाचार पत्र को उन्होंने निकाला था। तो ये है प्रश्न और उसका उत्तर। बहुत अच्छा आप लोग कर रहे हैं, शामिल हो रहे हैं और कुछ सीख रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। जब हम गलत भी करते हैं और जब हमें अचानक से पता चलता है कि भाई ये उत्तर है, तो वो चीजें हमारे दिमाग में फिक्स हो जाती है।
जब आप मान लीजिए गलत टिक मार रहे हैं, गलत उत्तर दे रहे हैं, और जब अचानक से पता चल रहा है कि ये उत्तर है, तो वो बात दिमाग में बैठ जाती है। तो भागीदारी महत्वपूर्ण है, प्रयास महत्वपूर्ण है। चलिए छठे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, सिक्स्थ क्वेश्चन को देखते हैं। रजनी पाम दत्त ने कहा, रजनी पाम दत्त ने कहा उन्होंने साम्राज्यवाद के साथ लड़ाई और सहयोग किया। वह किस राजनीतिक समूह का जिक्र कर रहे थे? Rajni Palme Dutt said they both fought and collaborated with imperialism. Which political grouping was he referring to? A. Indian National Congress, B. Communist Party, C. Swaraj Party, D. Hindustan Socialist Republican Association, E. इनमें से कोई नहीं या इनमें से एक से अधिक, नन ऑफ द अबव और more than one of the above. तो रजनी पाम दत्त जो है, आरपी दत्त जो है, वह किस पार्टी के बारे में यह बोल रहे हैं, किस पार्टी के बारे में ऐसा कह रहे हैं? बहुत अच्छा मोहन, सुरेश, विनय, नैनिका, पूजा, जीतू, प्रबल, अच्छा प्रयास कर रहे हैं आप लोग। सबों का नाम मैं नहीं ले पा रहा हूं, नाम बड़ी तेजी से मेरे आंख के सामने से गुजर जा रहे हैं। All about life, Mohit, Arun Kushwaha, Ayesha Naz, Neeraj Babu, Arun Kushwaha, बहुत अच्छा प्रयास आप लोगों का, बहुत अच्छी कोशिश। राकेश, जीतू, अशोष, चंदन, मृत्युंजय, सभी लोग बहुत अच्छा पार्टिसिपेट कर रहे हैं। रिंकी वेरी गुड, एकता बहुत अच्छा, Pawan very nice, excellent, marvellous, superb, awesome, Wasim very good, Rakesh बहुत अच्छा। तो इस प्रश्न का उत्तर है ए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। रमेश पाम दत्त, रजनी पाम दत्त जो कि एक स्वतंत्रता सेनानी थे और जो एक कम्युनिस्ट थे और जिन्होंने इंडिया टुडे नामक पुस्तक लिखी, उस पुस्तक में वह कांग्रेस के बारे में कहते हैं कि कांग्रेस जो है वह साम्राज्यवाद से लड़ता भी था, लेकिन कभी-कभी वह साम्राज्यवाद के साथ सहयोग भी करता था। साम्राज्यवाद से लड़ता भी था और कभी-कभी साम्राज्यवाद से सहयोग भी करता था। तो यह है आरपी दत्त का कहना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन। 1875 के दक्कन के दंगों का तात्कालिक कारण क्या था? 1875 के दक्कन के दंगों का तात्कालिक कारण क्या था? यह भी बीपीएससी 2018 का प्रश्न है। ए, अकाल की छाया, the shadow of a famine. B, महाजनों द्वारा उच्च ब्याज दर, high interest rate charge by the mahajans. C, उच्च भूमि राजस्व दर, C high land revenue rates. D, धार्मिक सुधारनों को थोपने का विरोध, protest against imposition of religious reforms. E, उपरोक्त में से कोई नहीं या उपरोक्त में से एक से अधिक। राकेश, रिंकी, शाहजहां, कृष्णपाल, पूना, पूजा, पल्लवी, जीतू, आयुष, वसीम, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आप कर रहे हैं और ज्ञान की इस यात्रा में आप शामिल हो रहे हैं, कुछ सीखने का प्रयास कर रहे हैं और इस प्रश्न को आप उत्तर देने का प्रयास कर रहे हैं और बहुत अच्छी कोशिश है यह। प्रबल, राकेश, वंदना, पवन, मोनी, अमृत, एकता, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वेरी गुड, वेरी नाइस, बहुत अतुलनीय। जितनी आपकी प्रशंसा की जाए उतनी कम है। इस प्रश्न का उत्तर हम देखेंगे। इस प्रश्न का उत्तर क्या है? इस प्रश्न का उत्तर है, इस प्रश्न का उत्तर है, दयाशंकर भी उत्तर दे रहे हैं, नीरज बाबू भी उत्तर दे रहे हैं, गौरव, आयशा नाज, सभी लोग प्रयास कर रहे हैं, कुंदन सोनकर, अरुण कुशवाहा, बहुत अच्छा, very good, very nice, Noori, Vidya. और इस प्रश्न का उत्तर है उच्च भूमि राजस्व दर, high land revenue rates, high land revenue rates. क्योंकि जो दक्कन क्षेत्रों में दक्कन दंगे क्यों हुए थे? क्योंकि वह कर्ज की जाल में फंस गए थे, कर्ज की जाल में फंस गए थे। लेकिन कर्ज की जाल में फंसने का जो तात्कालिक कारण था वह क्या था कि भूमि राजस्व को बढ़ा दिया गया था, भूमि राजस्व को बढ़ा दिया गया था। तो भूमि राजस्व बढ़ा दिए जाने के कारण किसानों पर प्रेशर हो गया, किसानों के पास पर्याप्त पर्याप्त धन धन नहीं थे और वह साहूकारों के चंगुल में फंस गए और कर्ज में डूब गए, इसलिए दक्कन दंगे हुए थे। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, आठवें प्रश्न को।
वर्ष 1938 के लिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? Who was elected as the president of the Indian National Congress for the year 1913? Varsha, Sushma, Gyanendra, Sushma, सभी लोगों ने उत्तर दिया है, आगे भी उत्तर दे रहे हैं। आशुतोष, एकता, राकेश, मोहन, शाहजहां, पल्लवी, मोनी, मृत्युंजय, बहुत अच्छा, पूजा, रिंकी, राकेश, अमृत, जीतू, सभी लोग प्रयास कर रहे हैं, सभी लोग अपना अपना प्रयास कर रहे हैं और बहुत अच्छी बात है। और इस प्रश्न का उत्तर देखेंगे हम लोग। इस प्रश्न का उत्तर क्या है? इस प्रश्न का उत्तर है, इस प्रश्न का उत्तर है बी, सुभाष चंद्र बोस। 1938 में अधिवेशन हरिपुरा में हुआ था, हरिपुरा में हुआ था और हरिपुरा में सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष थे। आयशा नाज, साकेत राज, कुंदन सोरकर, अरुण कुशवाहा, नीरज बाबू, सूर्यकांत, सभी लोगों ने प्रयास किया है। सभी लोगों के प्रयास को मेरा सलाम। सभी लोग जो हैं वह अच्छा प्रयास कर रहे हैं। नौवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस मुगल सम्राट ने शिक्षा संबंधी सुधार किए? Which of the following Mughal emperors introduced educational reforms? निम्न में से किस मुगल सम्राट ने शिक्षा संबंधी सुधार किए थे? Which of the following Mughal emperors introduced educational reforms? Jahangir, Shahjahan, Humayun, Akbar. Rinki, Jitu, Moni, Shahjahan, Mohan, Wasim, बहुत अच्छा प्रयास कर रहे हैं आप लोग, पूरी कोशिश कर रहे हैं। आकाश गुहा, नीरज बाबू, साकेत राय, दयाशंकर, अच्छा प्रयास है आप लोगों का। Arun Kushwaha, very nice, very good. तो किसने शैक्षणिक सुधार किए थे? इस प्रश्न का उत्तर है अकबर। अकबर डी आंसर होगा। बड़ी संख्या में सही उत्तर आया है, डी आंसर होगा अकबर। अकबर ने शैक्षणिक सुधार, शिक्षा संबंधी सुधार किए थे। अकबर ने शिक्षा संबंधी सुधार किए थे, तो यह उत्तर है इसका। और यह भी मध्य प्रदेश पीसीएस 2014 का प्रश्न है। इसके पहले भी हमने मध्य प्रदेश पीसीएस का ही प्रश्न देखा था। अब मध्य प्रदेश का एक और प्रश्न हम देखेंगे, 2014 में पूछा गया। यह प्रश्न है आपके सामने।
निम्न में से किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? Which of the following Sikh gurus instituted the Khalsa Panth? निम्न में से किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? Which of the following Sikh gurus instituted the Khalsa Panth? Khalsa Panth की स्थापना किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह, गुरु तेग बहादुर, गुरु नानक देव, गुरु हरगोविंद। वसीम, जीतू, मोनी, आरती, वंदना, पूजा, राकेश, सभी लोग जवाब दे रहे हैं और देखते हैं किसका किसका आंसर सही है। साकेत राज, आयशा नाज, निखिल राणा, वेरी गुड, बहुत अच्छा। किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की? कुंदन सोनकर, नीरज बाबू, बहुत अच्छा प्रयास है आप लोगों का। वंदना, पूजा, राकेश, शाहजहां, आयुष, प्रबल, रिंकी, मोहन, वेरी गुड। और सभी लोग इसका उत्तर जानते हैं। इसका उत्तर है गुरु गोविंद सिंह। गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। गुरु गोविंद सिंह जो कि अंतिम गुरु थे, उन्होंने खालसा खालसा पंथ की स्थापना की थी, खालसा पंथ की स्थापना की थी। तो ये थे आपके प्रश्न और बहुत अच्छी कोशिश रही आपकी, आपकी भागीदारी, आपकी भागीदारी बहुत जबरदस्त रही। आपने पूरे जोश, पूरी ऊर्जा, पूरे समर्पण के साथ आपने भाग लिया, बहुत अच्छा लगा। सीखने के लिए यही सारे गुण होने आवश्यक हैं और निश्चित रूप से इन क्वेश्चंस को करने पर आपको लाभ होगा। कुछ और बातें करते हैं, फिर आपसे बात करेंगे। आपके कोई प्रश्न है तो पूछेंगे। पहले, पहले आप Gradeup ऐप पर State PCS के जो फ्री क्लासेस होते हैं उसका शेड्यूल आप देखें। Gradeup ऐप पर State PCS की फ्री क्लासेस होती हैं, उसका शेड्यूल है यह। सुबह 10 बजे होती है, जिसमें पिछले वर्षों के प्रश्नों को कराया जाता है, जैसे अभी आप कर रहे हैं पिछले वर्षों के प्रश्नों को। और 2 बजे से रात 10 बजे तक लगातार क्लासेस होती हैं। बार 2 बजे बार-बार पूछे जाने वाले टॉपिक्स कराए जाते हैं। 4 बजे महत्वपूर्ण प्रश्न कराए जा रहे हैं, 2000 महत्वपूर्ण प्रश्न। 5 बजे आरओ एआरओ एग्जाम से रिलेटेड टॉपिक्स हो रहे हैं। 6 बजे जीएस से रिलेटेड टॉपिक हो रहे हैं। 7 बजे करंट अफेयर्स होता है, डेली एवरीडे होता है 7 बजे।
आठ बजे झारखंड पीसीएस से रिलेटेड तैयारी हो रही है। नौ बजे Gradeup का ब्रह्मास्त्र सीरीज चल रहा है और दस बजे स्टडी थ्रू मैप्स। बहुत अच्छा विनीता, विनीता ने सुझाव दिया है। आप सभी लोग जानते हैं, मैं आपको कई बार बोल चुका हूं कि मैं तो अपने स्तर पर टॉपिक बनाता ही हूं और उस पे मैं क्लास करता हूं, उस पे मैं क्लास लेता हूं। लेकिन आप भी किसी टॉपिक को चाहते हैं कि उस पे क्लास हो तो बिल्कुल आप अपनी राय दे सकते हैं। विनीता कह रही हैं कि बुद्ध, बौद्ध और जैन पर आप क्लास लें, बिल्कुल लूंगा। आगे जो क्लासेस आएंगी उसमें आपकी बातों को शामिल किया जाएगा। एक टॉपिक जो उस दिन सजेस्ट किया गया था, दो दिन पहले सजेस्ट किया था, वह था कि दक्षिण भारत के जो राज के जो राजवंश हैं उसके बारे में, और आज विनीता कह रही हैं बौद्ध और जैन पर, उससे रिलेटेड प्रश्न भी, उससे रिलेटेड टॉपिक भी कराए जाएंगे, उससे रिलेटेड क्लास भी कराए जाएंगे। Very good. और नूरी कह रही हैं आधुनिक भारत से प्रश्न कराए जाएं, बिल्कुल आधुनिक भारत से भी कराए जाएंगे। आने वाली क्लासेस में आधुनिक भारत से भी क्वेश्चन के भी क्लासेस कराएंगे। तो हर रोज दस बजे ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होते हैं, हर रोज दस बजे आप इसमें भाग ले सकते हैं। ये देखिए आईएएस के फ्री क्लासेस का शेड्यूल है, आईएएस के फ्री क्लासेस का शेड्यूल है। बहुत सारे स्टूडेंट जो State PCS की तैयारी करते हैं वह आईएएस की भी तैयारी करते हैं या उसमें रुचि लेते हैं। तो आईएएस की जो फ्री क्लासेस हैं वह सुबह साढ़े आठ बजे से रात दस बजे तक होती है। तरह तरह की चीज़ें कराई जाती हैं, न्यूज़ एनालिसिस होता है, टॉपिक होता है, पिछले वर्ष के प्रश्न होते हैं, राज्यसभा टीवी डिस्कशन होता है, अर्थव्यवस्था सोशियो इकोनॉमिक न्यूज़ पे कराया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध पर टॉपिक कराया जाता है। काफ़ी डिटेल में बात होती है और आपको इसके लिए कोई पेमेंट नहीं देना पड़ता है। ये बिल्कुल फ्री क्लासेस हैं और ये सुबह साढ़े आठ बजे से रात दस बजे तक होती हैं। और अभी आपको मैं बता दूं, आप में से बहुत सारे छात्र यह जानकारी प्राप्त करना चाह रहे हैं क्योंकि वह Gradeup से जुड़ना चाह रहे हैं, तो वह पूछ रहे हैं कि कौन-कौन सी बैचेस अभी चल रही हैं। तो एक तो UPPCS 2021 का एक्सप्रेस बैच चल रहा है प्रारंभिक परीक्षा के लिए, एक आरओ एआरओ का चल रहा है, एक BPSC 2021 का चल रहा है, एक MPPSC 2021 का चल रहा है, एक MPPSC 2020 का चल रहा है और एक झारखंड का 2021 का चल रहा है। तो शुरू में ही मैंने बताया था कि कितना कम समय बचा है, कितने दिन बचे हैं, यह मैंने आपको दिखाया था। तो आपको जो है डिले नहीं करना है, जल्दी डिसीजन लेना है, जल्दी तैयारी शुरू कर देनी है। और फीस ज़्यादा नहीं है, तीन मंथ की फीस चार हजार रुपये है, तीन महीने की फीस चार हजार रुपये है, छः महीने की फीस सात हजार रुपये है, बारह महीने की फीस आठ हजार रुपये है। और नंबर दिया हुआ है स्क्रीन के नीचे, आप दिखे नंबर दिया हुआ है nine six five zero zero five two nine zero four. इस पर कॉल करके आप सभी डिटेल्स प्राप्त कर सकते हैं। कोई एक्स्ट्रा जानकारी आप पाना चाहते हैं वह इस पर आप पा सकते हैं। और जब आप Gradeup Super लेते हैं, जिसकी फीस मैंने अभी आपको दिखाई, तो अलग-अलग कोर्स आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। ये नहीं कि अलग से बीपीएससी का ले रहे हैं, अलग से MPPSC का ले रहे हैं, अलग से UPPCS का ले रहे हैं, ऐसा नहीं है। एक ही Gradeup Super से आप कोई भी State PCS के किसी भी कोर्स को आप देख सकते हैं। और कोई अधिक जानकारी हो तो आप नंबर डायल कर सकते हैं। ये क्लास की रिकॉर्डिंग अवेलेबल हो जाएगी, पीछे जाकर आप देख सकते हैं क्या नंबर है और फिर आप फोन कर सकते हैं। ये पूरी टीम है Gradeup की, जो आईएएस और यूपीएससी की क्लासेस लेते हैं, उनकी पूरी टीम है। और ये अपने फील्ड के जाने माने लोग हैं, धुरंधर लोग हैं और बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। स्टूडेंट्स को काफ़ी लाभ हुआ है। इस बार भी जो एग्ज़ाम हुए हैं तो जो क्लास में पढ़ाया गया था वहीं से प्रश्न आए थे। Naman Jain sir, Rajesh Yadav sir, Harshal Upadhyay sir, मैं Waris Siddiqui, Shailendra Singh sir, Himani Suri ma'am, Pankaj Barman sir, Abhishek Rathore sir, Kunwar Prateek sir, Rohan Tyagi sir, Harshmeet Singh sir, Vasu Katara sir, B Teja Sai sir. और इनके पढ़ाने की शैली पर मैं कुछ बातें बोलूंगा कि ये जो पढ़ाएंगे तो बिल्कुल जीरो से पढ़ाएंगे, बिल्कुल एबीसी से स्टार्ट होगा और धीरे-धीरे लेवल को एडवांस करेंगे। दूसरी बात, काफी विस्तृत होगा। तीसरी बात, कठिन से कठिन चीजों को भी यह आपको बहुत आसानी से समझाएंगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Gradeup की जो टीम है उसकी यही विशेषता है और स्टूडेंट्स को सीधा एग्जाम में लाभ होगा और वह इस एग्जाम को क्रैक करेंगे।
और आप हमारे टेलीग्राम लिंक से भी जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम लिंक से भी जुड़ सकते हैं। लिंक दिया हुआ है, आप देख रहे हैं ये लिंक क्या है, और बाद में आप रिकॉर्डिंग खोलकर आराम से इस लिंक को टाइप करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। वहां पे आपको स्टडी मटेरियल भी मिलेगा, शॉर्ट नोट्स भी मिलेगा, और वहां पे भी जो फैकल्टी होते हैं वो लाइव होते हैं, वो लाइव होते हैं। मृत्युंजय भी कुछ कह रहे हैं टॉपिक्स कराने के लिए। बिल्कुल मृत्युंजय, आपकी बात का भी ध्यान रखा जाएगा। राष्ट्रीय आंदोलन, किसान, जनजाति, इनसे टॉपिक्स भी कराए जाएंगे। नूरी कह रही हैं कि मैं नेट की भी तैयारी कर रहा हूं, नेट की मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं है नूरी, तो आप नेट की जो टीम है उससे आप पूछ सकती हैं। नूरी, समय नहीं बचता है तो समय को रूटीन बना लीजिए, उसको बांट लीजिए, समय को एक शेड्यूल बना लीजिए, एक रूटीन बना लीजिए और कम समय का ही मैक्सिमम इस्तेमाल कीजिए। ठीक है। तो नूरी कह रही है नहीं कर पाती, तो थोड़ी देर लगेगा आपको। कभी तैयारी तीन महीने में करने की जगह छह महीने में कीजिएगा, थोड़ा समय लगेगा, लेकिन जो है तैयारी होगी और अच्छे से होगी और कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अगर समय नहीं मिलता है तो थोड़ा देर से तैयारी होगी, लेकिन यह है कि शेड्यूल बना लीजिए, रूटीन बना लीजिए और कम समय का भी भरपूर इस्तेमाल कीजिए। और हमारी ओर से और एक आग्रह पहले मैं कर लूं आपसे कि कृपया सेशन को लाइक और शेयर कर दें। हमारी जो मुहिम है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा फ्री क्लासेस को ज़्यादा से ज़्यादा लड़का तक, लड़कों तक, स्टूडेंट्स तक पहुंचाएं, तो उसमें हमारे साथ थे आप। लाइक और शेयर करें, क्वेश्चन पूछना हो तो कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है वह मिलती रहे। तो वेरी गुड, बहुत अच्छा, और हमारी ओर से आपको शुभकामनाएं, ऑल the best. आप लोग की तैयारी अच्छी हो, आप सफल हो। 2021 में आप दिखा दें अपनी सफलता प्राप्त करके, दुनिया को दिखा दें कि देखो मैं आ गया हूं, मैंने सफलता प्राप्त कर ली है और अब मैं धमाका करने वाली हूं। और फिर जब जॉब करके अपने उत्तरदायित्वों को निभाकर एक बहुत अच्छे से भारत की प्रगति में योगदान देना है, तो बहुत अच्छी बात है यह।
अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप पूछें, एनी अदर क्वेश्चन। जहां तक टॉपिक्स की बात है, सारे टॉपिक्स मैंने याद कर लिए हैं। आपने जो भी बोला है, जो भी बोला है आपने उसे मैंने याद कर लिया है। और जैसे जैसे क्लासेस होती जाएंगी उनको शामिल किया जाता रहेगा। गौतम बुद्ध पर, महावीर पर, आधुनिक भारत पर, राष्ट्रीय आंदोलन पर, जनजातियों पर और भी अन्य टॉपिक्स पर। तो आप लोगों ने सजेशन दिया है, यह सजेशन वेलकम है। हम भी चाहते हैं कि हम स्टूडेंट्स के लिए बेहतर से बेहतर चीज़ें लेकर आएं, बेहतर से बेहतर कंटेंट लेकर आएं। तो आपका सजेशन हमारे लिए सर्वोपरि है। और आगे की जो क्लासेस होंगी तो उन क्लासेस में धीरे धीरे इनको शामिल किया जाएगा। बिल्कुल आप जुड़े रहिए और निश्चित समय पर आप क्लासेस को देखते रहिए। और कोई प्रश्न है तो आप पूछें। Any other question please ask. मुझे बहुत खुशी होगी मुझे आपके प्रश्नों का उत्तर दे। तो पल्लवी दक्कन दंगों के बारे में पूछ रही हैं, डेक्कन राइट्स। जी हाँ पल्लवी, वह साहूकारों के विरुद्ध मुख्यतः थी क्योंकि साहूकारों के कर्ज के जाल में फंस गए थे। लेकिन क्यों फंस गए थे? क्योंकि राजस्व को बढ़ा दिया गया था और किसान दबाव में आ गए थे, पैसे की कमी हो गई थी, इसलिए वह साहूकार के से जुड़ गए थे, साहूकार के जाल में फंस गए थे। तो ब्रिटिश जिम्मेदार थे दक्कन दंगों दंगों के लिए। कहने का तात्पर्य यह हुआ कि अंग्रेज जिम्मेदार थे दक्कन दंगों के लिए। और कोई प्रश्न? Any other question? मनीष प्रधानाचार्य उत्तर प्रदेश के लिए भी आपको जो मैंने नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं उस नंबर पर आप एक बार कॉल करने, आपको सारी डिटेल्स वहां पर बता दी जाएंगी। मुझे सारी डिटेल्स मालूम नहीं होती है, लेकिन आप इस नंबर पर डायल करेंगे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। रोशन गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? क्या बात है, आज बहुत देर कर दिया आपने।
सन्यासी पल्लवी पूछ रही हैं सन्यासी और रामोसी रिबेलियन के बारे में। देखिए, सन्यासी रिबेलियन जो है 18वीं शताब्दी के अंतिम चरण में हुआ था। सन्यासी और फकीर जो है आपस में जुड़े हुए थे, क्योंकि कुछ धार्मिक स्थलों पर टैक्स भी लगा दिया गया था और इसलिए सन्यासियों ने विद्रोह कर दिया था और कोई एक नेता इनका नहीं है, यह सामूहिक विद्रोह था और सन्यासियों के साथ फकीरों ने भी विद्रोह अलग ढंग से किया था। और बंकिम चंद्र चटर्जी ने बाद में जो अपनी पुस्तक लिखी आनंद मठ, उसमें उन्होंने सन्यासी को ही विद्रोह को ही बैकग्राउंड बनाया है। और रामोसी विद्रोह में कोई बहुत विशेष बात नहीं है, कुछ उसमें जो है राजस्व से रिलेटेड और कृषि से रिलेटेड मुद्दे थे, समस्याएं थीं और फिर वह विद्रोह हुआ, तो उसमें कोई बहुत विशेष बात जो है वह नहीं है। थैंक यू मनीष, आपको बिल्कुल उस नंबर पर आपकी बात हो जाएगी। ठीक है, तो हेलो भावना, आप कैसी हैं? आप दे रही हैं एग्जाम इस बार? और कोई प्रश्न है आप लोग तो पूछ सकते हैं, कोई भी प्रश्न हो आप पूछ सकते हैं। ओके भावना, बहुत अच्छी बात है कि आपने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है और ये भी बहुत अच्छा डिसीजन आपने लिया है कि Gradeup ऐप से जुड़ गई हैं, काफ़ी लाभ होगा आपको। रोशन कह रहे हैं बिहार में किसान आंदोलन को संक्षिप्त में। रोशन, अब तो समय समाप्त हो चुका है, जब हम टॉपिक करेंगे किसान आंदोलनों पर हम बात करेंगे, उस समय हम लोग बिहार आंदोलन की भी बात करेंगे। तो मेरा एक विनम्र आग्रह है आपसे कि आप बहुत अच्छा प्रश्न पूछ रहे हैं और यह आपकी जागरूकता को भी सूचित कर रहा है कि आप पढ़ने में रुचि लेते हैं और आप गहराई में जाना चाहते हैं, लेकिन मेरा विनम्र निवेदन है कि ये डिटेल बात जो आप पूछ रहे हैं ये बाद में हम किसी और क्लास में करें। ओके, तो ठीक है, नेक्स्ट क्लास जो है आप Gradeup ऐप पर आपको बता दिया जाता है कि शेड्यूल क्या है क्लासेस की, कौन सी क्लास हो रही है। Gradeup ऐप आप खोलेंगे तो उसमें आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि कौन सी क्लास होने वाली है, और यूट्यूब पर भी आपको मिल जाएगा कि कौन सी क्लास होने वाली है, और आप वहाँ पे आप पता कर सकते हैं कि कौन सी क्लास होने वाली है। आज शाम को छः बजे भी मेरी एक क्लास है, आप उससे जुड़ सकते हैं और उसमें हम काफ़ी इम्पॉर्टेंट बातें करेंगे। आयशा नाज पूछ रही हैं क्या हर दिन मैं इस सेशन के लिए आता हूँ? नहीं आयशा नाज, हर दिन मैं इस सेशन के लिए नहीं आता हूँ। मोहित पूछ रहे हैं कि जब कोई यूपीएससी की तैयारी करता है तो पीसीएस के लिए फिर क्या पढ़ना? देखिए सत्तर प्रतिशत, साठ सत्तर प्रतिशत चीज़ें सेम होती हैं मोहित। यूपी, यूपीएससी और UPPCS की जो बेसिक बातें होती हैं, जो ट्रेडिशनल कंटेंट होता है, एनसीईआरटी दोनों लोग पढ़ते हैं, यूपीएससी के लोग भी एनसीईआरटी पढ़ते हैं, State PCS के लोग भी एनसीईआरटी पढ़ते हैं, बिपिन चंद्रा दोनों पढ़ते हैं। तो साठ से सत्तर प्रतिशत जो है एक होता है, लेकिन उसके अलावा फिर अलग से कुछ-कुछ अध्ययन करना पड़ता है। कुंदन पूछ रहे हैं कि कट ऑफ के बारे में, कट ऑफ जीएस के पेपर पे ही बेस्ड होता है, ठीक है। दयाशंकर कह रहे हैं कि दो बजे पंकज सर का क्लास रहता है। ओके दयाशंकर, आप उस क्लास को करें, बहुत अच्छी बात है। नीरज बाबू कह रहे हैं सर मेरा लोअर पीसीएस का टेस्ट भी लाया करो। Okay Neeraj ji, lower PCS का भी कराया जाएगा, बिल्कुल आप मत घबराइए। दोनों पेपर का ऐड नहीं होता है, सी सेट जो होता है उसका ऐड नहीं होता है नीरज। और तो दयाशंकर कुछ कह रहे हैं। कुमार गौरव, हाँ कुमार गौरव कैसे हैं आप, स्वागत है आपका। तो चलिए अब समय आ गया है कि हम क्लास समाप्त करें और फिर मिलेंगे हम लोग एक नए टॉपिक के साथ, और हमारी आपकी बातचीत जारी रहेगी।
सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जोश और समर्पण के साथ आपने भाग लिया, बड़ी अच्छी बात थी, बहुत अच्छा प्रयास था आपका, वेरी गुड। एमपी पुलिस के लिए भी मैं सजेस्ट करूंगा, आगे बोलूंगा कि कुछ न कुछ लाया जाए। बीपीएससी का कट ऑफ 90 टू 100 अक्सर जाता है, वैसे वह बदलता रहता है। तो फिर से मिलेंगे हम लोग। आज की क्लास समाप्त करने का समय आ गया है। बहुत अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। फिर मिलते हैं। गुड बाय, थैंक्स, जय हिंद, जय भारत।